इस वीडियो में उत्तल दर्पण से वीवीआई प्रश्न को डिस्कस करने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, सबसे पहले प्रश्न को अच्छा से समझना है और आज का जितना भी प्रश्न है वीवीआई प्रश्न है, एग्जाम में आने वाला प्रश्न है, इसीलिए अच्छा से सीखिएगा। पाँच सेंटीमीटर लंबी कोई वस्तु तीस सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या के किसी उत्तल दर्पण के सामने 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी गई है। प्रतिबिंब की स्थिति, प्रकृति तथा आकार ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले चीन के बारे में समझिएगा। चीन के बारे में अगर समझ लेंगे तो फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। तो मैं यहाँ पर अवतल दर्पण बना लिया, आप उत्तल में समझ सकते हैं या अवतल में समझ सकते हैं, दोनों के लिए सेम है। तो ये क्या है, मुख्य अक्ष है और यहाँ पर ध्रुव यानी कि पी होता है और यहाँ पर फोकस होता है और इधर में वक्रता केंद्र होता है। अब समझने का कोशिश कीजिएगा, जो भी डिस्टेंस लेना है, जो भी डिस्टेंस लेना है सॉल्व करने के लिए, तो आपको डिस्टेंस को P से स्टार्ट करना है, P से इधर नापना है, P से इधर मापना है, समझने का कोशिश कीजिएगा। तो P से अगर इधर की ओर मापेंगे, P से इधर की ओर दूरी लेंगे तो उसको निगेटिव लेना है। अगर P से आप उधर की ओर लेंगे तो आपको पॉजिटिव लेना है। समझने का कोशिश कीजिएगा। देखिए, अगर ये सेंटर से इधर में जाएंगे तो पॉजिटिव और सेंटर से इधर में जाएंगे तो निगेटिव। अब समझने का कोशिश कीजिएगा, अगर ऊपर में जाएंगे तो पॉजिटिव, अगर नीचे में कहीं पर भी जाएंगे तो निगेटिव होगा। अब यहाँ पर समझने का कोशिश कीजिएगा, तो P से इधर का डिस्टेंस निगेटिव और P से इधर का डिस्टेंस पॉजिटिव होगा। बिल्कुल क्लियर हो चुका है। अब यहाँ पर समझिएगा, किसी वस्तु को दर्पण के सामने में रखा जाता है। सामने का मतलब देखिए, अगर हम इस तरीके से खड़ा है तो इधर बायां है, इधर में दायां है, तो हमेशा दर्पण के बाएं तरफ वस्तु को रखते हैं। वस्तु को कहाँ रखते हैं? दर्पण के बाएं तरफ। जैसे इस तरीके से मैं खड़ा हूं तो बायां इधर है ना, तो वस्तु को हमेशा इधर में रखा जाता है। तो वस्तु का अब यहां पर समझिएगा, जैसे ये मुख्य अक्ष है तो मुख्य अक्ष में कहीं पर भी ऊपर रख देंगे तो ये क्या है, वस्तु का वस्तु का ऊंचाई है, तो पॉजिटिव लेना है। वस्तु का ऊंचाई हमेशा पॉजिटिव लेना है। अब यहां पर समझिएगा, कहने का मतलब है कि ये मुख्य अक्ष के ऊपर या तो वस्तु हो या प्रतिबिंब हो, अगर ऊपर में है तो ऊंचाई क्या लेंगे, पॉजिटिव लेंगे। अगर नीचे में रहेगा, समझने का कोशिश कीजिएगा, अगर नीचे में कहीं पर भी रहेगा, ऊपर में कहीं पर भी रहेगा तो आपको पॉजिटिव लेना है। इस तरीके से देख लीजिए, अगर इधर भी ऊपर में है तो आपको पॉजिटिव ही लेना है। अगर नीचे में है या वस्तु है या प्रतिबिंब है, तो अगर नीचे में है तो इसका ऊंचाई क्या लेंगे, निगेटिव लेंगे। ऊपर वाला पॉजिटिव, नीचे वाला निगेटिव, और यहां से इधर वाला निगेटिव और यहां से इधर वाला पॉजिटिव। यही चार चीज को आपको समझना है सॉल्व करने के लिए। अब क्या क्या दिया हुआ है आपको एक बार लिख लेना है।
तो इस प्रश्न में क्या क्या दिया हुआ है, पांच पाँच सेंटीमीटर लंबी कोई वस्तु यानी कि वस्तु की ऊंचाई या लंबाई दिया हुआ है कितना, पाँच सेंटीमीटर। तो ऊंचाई को, वस्तु की ऊंचाई को एच से डिनोट करते हैं। तो आपको सबसे पहले लिख लेना है एच। एच कितना दिया हुआ है, तो पाँच सेंटीमीटर दिया हुआ है। इसके बाद कोई वस्तु 30 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या के किसी उत्तल दर्पण के सामने, अब यहाँ पर 30 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या दिया हुआ है, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं जैसे वक्रता त्रिज्या यानी कि आर कितना दिया हुआ है, 30 सेंटीमीटर दिया हुआ है, लेकिन वक्रता त्रिज्या को डायरेक्ट यूज नहीं करना है, आपको एफ के रूप में लेना है। तो फोकस दूरी कितना होगा ये आपको समझना है। फोकस दूरी, तो फोकस दूरी क्या हो जाएगा, वक्रता त्रिज्या का आधा, मैं कल ही बता चुका हूं। तो यहाँ पर फोकस दूरी कितना होगा, यानी कि 15 सेंटीमीटर होगा। इस तरीके से लिखना है। इसके बाद और क्या है, तो बोल रहा है किसी उत्तल दर्पण के सामने, यानी कि सामने, सामने किधर होता है, यानी कि बाएं तरफ, इधर में अगर दर्पण है तो सामने इधर 20 सेंटीमीटर के दूरी पर रखा गया है। तो वस्तु का स्थिति जो होता है उसको क्या चीज से डिनोट करते हैं, यू से डिनोट करते हैं। अब समझिएगा, तो यहाँ पर यू क्या है, यू बराबर तो माइनस लेना होगा, माइनस बीस सेंटीमीटर। समझने का कोशिश कीजिएगा, मान के चलते हैं यहाँ पर दर्पण है, तो मैंने क्या बोला था, यहाँ पर पोल यानी कि ध्रुव है, तो वस्तु को हमेशा इधर रखते हैं, तो यहाँ से इधर का दूरी मैंने बोला था कि आपको निगेटिव लेना है, तो निगेटिव ले लिया और वस्तु को यहाँ पर रखा गया है इस तरीके से। तो वस्तु की ऊंचाई यानी कि मुख्य अक्ष के ऊपर है तो उसको पॉजिटिव लेना है, मैं पहले बता चुका हूं। तो इस तरीके से सबसे पहले आपको लिख लेना है। इसके बाद दर्पण का फॉर्मूला क्या होता है ये तो याद होना चाहिए। तो दर्पण का फॉर्मूला होता है एक बटे भी प्लस एक बटे यू बराबर में एक बटे एफ होता है, ये तो मालूम है। अब सभी का वैल्यू को रख देंगे, तो v का वैल्यू निकालना है तो एक बटे भी यहाँ पर रहने देते हैं और प्लस एक बटे यू, तो u कितना है, तो माइनस में बीस है तो यहाँ पर बीस रख देते हैं माइनस में, और इधर में एफ, एफ कितना है तो एफ क्या होगा, अब समझने का कोशिश कीजिएगा। उत्तल दर्पण में सिर्फ वस्तु का स्थिति जो डिस्टेंस लेंगे वो निगेटिव होगा, फोकस दूरी पॉजिटिव होगा और प्रतिबिंब का स्थिति भी पॉजिटिव होगा। समझने का कोशिश कीजिएगा, यानी कि उत्तल दर्पण में एफ पॉजिटिव होगा और भी पॉजिटिव होगा, सिर्फ और सिर्फ यू क्या होगा, निगेटिव होगा, you negative होगा। समझने का कोशिश कीजिएगा।
एक बार समझिए फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। तो एफ क्या होगा, यहाँ पर आपको लिख लेना है सबसे पहले ही ताकि कंफ्यूजन न रहे। तो एफ आपको यहाँ पर पंद्रह लेना है। इसके बाद अब इसको उधर में ले जाएंगे तो एक बटे भी बराबर एक बटे पंद्रह प्लस में, ये माइनस में है तो उधर में जाके प्लस हो जाएगा ना, इसीलिए मैं यहाँ पर प्लस में लिख दिया। एक बटे बीस माइनस में है तो उधर जाके प्लस में हो गया। अब एलसीएम ले लेना है तो यहाँ पर देखिए एलसीएम क्या हो जाएगा। एलसीएम देखिए, एलसीएम निकालने के लिए अगर आप सीखना चाहते हैं तो थोड़ा थोड़ा सीखिए। जैसे ये दोनों का एलसीएम निकालना है तो बहुत लोग तो यही काम करेंगे, नहीं जानते हैं तो, लेकिन आपको क्या करना है, बड़ी संख्या को ले लेना है, बड़ी संख्या को लेना है। अब पंद्रह से देखना है कि कितना से डिवाइड होता है, तो पंद्रह से पूरा पूरी तो डिवाइड नहीं हो रहा है ना, तो तीन पच्चे पंद्रह, पाँच से ये डिवाइड हो गया ना, पाँच से डिवाइड हो गया तो पाँच को नहीं लेना है, तीन से डिवाइड नहीं होगा तो तीन को लेना है, यानी कि तीन से गुना कर दीजिए तो बीस तिया साठ। तो जैसे भी आप एलसीएम निकालने के लिए जानते हैं वैसे आपको निकाल लेना है, लेकिन मैंने एक तरीका बता दिया। तो एलसीएम साठ हो गया ना, तो पंद्रह से डिवाइड करेंगे, पंद्रह चौके साठ, तो यहाँ पर चार होगा, जो आया उसे इसमें गुना करेंगे। इसके बाद बीस से इसको डिवाइड करेंगे एलसीएम को, तो बीस से डिवाइड करेंगे तो बीस तिया साठ, तो यहाँ पर तीन होगा। अब यहाँ पर समझिएगा एक बटे भी और इधर में क्या हो जाएगा, तो चार तीन सात, सात बटे साठ हो गया है। अब यहाँ पर समझिएगा तो अभी तो एक बटे भी का वैल्यू आ रहा है ना, तो आपको क्या करना है, इधर भी उल्टा करना है, तो इधर उल्टा करेंगे तो भी हो जाएगा, यानी कि भी ऊपर चला जाएगा, और इधर भी उल्टा करेंगे तो साठ ऊपर में और सात नीचे में, तो साठ ऊपर में और सात नीचे में, तो देख लीजिए इतना आ गया है। तो यही आंसर है, लेकिन आपको काट लेना है। देखिए सात अठे छप्पन कितना होगा, सात अठे छप्पन ना, तो सात अठे छप्पन, अब तो डिवाइड नहीं होगा, पॉइंट दे देंगे। इसके बाद सात अठे छप्पन, चार बच गया है, तो क्या हो जाएगा, सात पचे पैंतीस, सात पचे पैंतीस, इसके बाद पैंतीस तक डिवाइड हो गया, पाँच बच गया, फिर से पॉइंट दे के जीरो बैठाएंगे तो पचास, सात सते उनचास, तो इतना सेंटीमीटर वस्तु का स्थिति आया, यानी कि वस्तु कहाँ पर बनेगा। और हमेशा उत्तल दर्पण के लिए समझ लेना है कि वस्तु हमेशा दर्पण के पीछे ही बनेगा। और ये भी आपको समझना है, जैसे प्लस में आ रहा है, भी का वैल्यू प्लस में आ रहा है तो पीछे ही बनेगा। क्यों बनेगा, एक बार कॉन्सेप्ट को समझिए। तो मैंने क्या बोला था कि अगर इधर का डिस्टेंस पॉजिटिव होता है और इधर का निगेटिव होता है, तो भी यानी कि प्रतिबिंब की स्थिति प्लस में आया है, इसका मतलब इधर में कहीं पर बना है। या हमेशा के लिए आपको याद कर लेना है उत्तल दर्पण में प्रतिबिंब का स्थिति, यानी कि प्रतिबिंब का स्थिति जो होगा, डिस्टेंस होगा, वो क्या होगा, हमेशा पॉजिटिव ही होगा, यानी कि दर्पण के पीछे ही बनेगा। और एक चीज अब आपको मालूम तो हो चुका है कि प्रतिबिंब कहां पर बनेगा, यानी कि प्रतिबिंब का स्थिति कहाँ पर बनेगा, तो दर्पण के पीछे 8.57 सेंटीमीटर के दूरी पर बनेगा दर्पण के पीछे। और एक चीज जो प्रकृति बोला जाता है, प्रकृति हमेशा एक ही होगा, समझिएगा, प्रकृति उत्तल दर्पण के लिए हमेशा एक ही होगा। वो कैसा होगा, आभासी और सीधा होगा। हमेशा के लिए याद करिए, आभासी और सीधा, इसमें कोई चीज आपको निकालने का जरूरत नहीं है, हमेशा आपको याद करना है क्या होगा, आभासी और सीधा होगा। लेकिन अब वस्तु, प्रतिबिंब की ऊंचाई निकालना होगा, तो ऊंचाई के लिए क्या करेंगे, अब ये आपको समझना होगा। ऊंचाई के लिए, तो ऊंचाई के लिए एक फॉर्मूला है, m बराबर माइनस भी बटे यू. ये तो याद होना चाहिए, कभी-कभी आवर्धन भी निकालने के लिए कहा जाएगा, m क्या है, आवर्धन है। अब यहाँ पर देखिए, तो m के जगह में आप लिख सकते हैं प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई, तो वस्तु की ऊंचाई h मान के चले थे और माइनस, अब यहाँ पर देखिए एक बार मैं लिख लेता हूँ, यहाँ पर v और बटे में u है, तो ये तो निकालना है, h dash निकालना है, और h का वैल्यू दिया हुआ है कितना है, 5 सेंटीमीटर। वस्तु को हमेशा कहाँ पर रखते हैं, यानी कि ऊपर में, इधर दर्पण है तो इधर में रखते हैं और ऊपर रखते हैं, तो ऊपर रखते हैं तो ऊपर वाला पॉजिटिव, तो आपको इसको पॉजिटिव में लेके चलना है। तो आपको समझ लेना है, सबको पहले ही जो प्लस है वो प्लस में लिख लीजिए, जो माइनस है वो माइनस में लिख लीजिए। तो अब यहाँ पर h क्या है, 5 है, इसके बाद यहाँ पर देखिएगा माइनस है, इसके बाद भी, भी कितना आया है, तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर तो ये पॉइंट वाला नहीं लीजिए, इसको लेंगे तो आसान होगा। तो कितना है, साठ बटे सात है और बटे में यू, यू क्या है, अब एक चीज समझना है, भी तो प्लस में आया है तो प्लस में ही इसको रखे हैं, और यू यहाँ पर you minus में है तो माइनस में यहाँ पर रख दीजिए, माइनस में 20 है। देखिए समझ लीजिए, इसके बाद एच डैश और बटे में 5 है और बराबर में ये दोनों माइनस माइनस मिलकर प्लस हो जाएगा, क्लियर है। और 60, और ये जो 7 है ना, ये डायरेक्ट नीचे आ जाएगा, समझिएगा, ये 7 नीचे आ जाएगा, ये आपको समझने में प्रॉब्लम है। तो देखिए स-, साठ बटे सात है और नीचे वाला सिर्फ 20 है, तो इसके बटे में कुछ नहीं तो एक रख दीजिए। अब सीधा करेंगे साठ बटे सात और एक चला जाएगा ऊपर और 20 रहेगा नीचे। तो देखिए मैंने क्या बोला डायरेक्ट कि ये 7 नीचे आ जाएगा, तो देखिए वही चीज़ तो हो रहा है ना, वही चीज़ हुआ, देखिए वही चीज़ हुआ। तो एक बार कॉन्सेप्ट को समझिए, कॉन्सेप्ट को समझ लेंगे फिर कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। तो देखिए 5 से काटेंगे, देखिए अगर ऐसे का आप काटना जानते हैं ना तो काट लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। 5 क्या हो जाएगा, पाँच चौके बीस हो जाएगा। अब यहाँ पर समझिए तो ये हो जाएगा पंद्रह चौके साठ, यहाँ पर कितना आया, यानी कि एच डैश बराबर, यानी कि प्रतिबिंब की ऊंचाई बराबर कितना आ रहा है, तो पंद्रह बटे सात आ रहा है, ये सही आ गया है। लेकिन अगर आप पॉइंट में निकालना चाहें तो क्या हो जाएगा, देखिए पॉइंट में निकालना चाहेंगे तो सात दूना चौदह, सात दूना चौदह, एक बच गया ना, तो सात अब पॉइंट देंगे, सात एकम सात, इसके बाद फिर से तीन बच गया है, तो क्या हो जाएगा सात चौके अट्ठाईस, इतना सेंटीमीटर, यानी कि वस्तु की, देखिए तो क्या हुआ, पहले वस्तु जो था उसका ऊंचाई कितना था पाँच सेंटीमीटर, लेकिन उसका जो प्रतिबिंब बन रहा है तो कैसा प्रतिबिंब बन रहा है, मतलब कितना बड़ा बन रहा है, तो देखिए छोटा। पहले कितना था वस्तु की ऊंचाई पाँच सेंटीमीटर, लेकिन प्रतिबिंब की ऊंचाई कितना बन रहा है दो सेंटीमीटर, यानी कि छोटा बन रहा है। तो क्लियर है। अब एक चीज फिर से याद रखिए, फिर से याद रखिए कितना गुना हो रहा है, कितना गुना हो रहा है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, एम निकालना है। तो यहाँ पर एक बार समझिएगा, एम निकालना है, तो एम बराबर, ये देखिए एम यहाँ पर है ना, तो एम बराबर क्या हो जाएगा, तो माइनस भी बटे यू होता है। तो यू कितना है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर कितना है, तो साठ बटे सात है और बटे में यू, तो यू कितना है, अब यहाँ पर माइनस था ना, माइनस रख देते हैं और माइनस यू, देखिए यू क्या है, माइनस में है, तो माइनस बीस। तो देख लीजिए ये माइनस और ये माइनस मिलके प्लस हो जाएगा। और मैंने क्या बोला था कि ये जो सात है डायरेक्ट नीचे आ जाएगा, जिसे यहाँ पर मैंने बताया था। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, हो जाएगा ऊपर में साठ और नीचे में सात गुने बीस हो जाएगा। तो अब यहाँ पर देखिए तो बीस तिया साठ, यानी कि कितना आया, कितना आ रहा है, तो तीन बटे सात आ रहा है ना, तो तीन बटे सात गुनी, यानी जो प्रतिबिंब बना है वो कितना गुनी बना है वस्तु का, तो वस्तु का तीन बटे सात गुनी, तीन बटे सात गुनी प्रतिबिंब कितना गुना है, वस्तु से कितना गुना है, तो तीन बटे सात गुना, या इसी को आप डिवाइड कर सकते हैं। तो अगर डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए पॉइंट देना होगा तो तीस हो जाएगा, यानी कि सात चौके अट्ठाईस, सात चौके अट्ठाईस, तो कितना हो जाएगा, यानी कि पॉइंट चार गुनी। लेकिन आप इतना डायरेक्ट लिखिए तो कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि तीन बटे सात गुनी। वस्तु प्रतिबिंब वस्तु से कितना गुनी लंबा है या छोटा है या बड़ा है, तो प्रतिबिंब वस्तु से तीन बटे सात गुनी है, ये भी आपको लिखना होगा। अब इसमें स्पेस भी नहीं है तो मैं इसी में बता देता हूं, इसका आंसर को देख लीजिए। तो ये तीन चीज आपको लिखना होगा, ये तीन चीज आपको लिखना होगा। स्थिति, यही तो पूछा था ना कि प्रतिबिंब की स्थिति कहां पर है, तो आपको स्पष्ट लिख देना है, या स्थिति लिख के उत्तर में स्थिति दर्पण के पीछे आठ पॉइंट संतावन सेंटीमीटर की दूरी पर दर्पण के पीछे बन रहा है। तो मैंने यहाँ पर बोला था, देख लीजिए आया है, ये राइट आंसर तो आया है ना, तो मिला लेते हैं, दर्पण के पीछे बन रहा है। इसके बाद प्रकृति, तो उत्तल दर्पण में मैंने बताया था कि हमेशा आभासी और सीधा प्रतिबिंब बनता है, तो इसके लिए कुछ निकालने का जरूरत नहीं है। हमेशा के लिए समझ लीजिए उत्तल दर्पण में हमेशा सीधा और आभासी प्रतिबिंब बनता है, तो ये क्लियर है। तो प्रकृति के लिए कोई भी चीज निकालने का जरूरत नहीं है उत्तल दर्पण के लिए। इसके बाद यहाँ पर ध्यान दीजिएगा आकार। आकार का मतलब प्रतिबिंब जो बन रहा है वस्तु से छोटा है या बड़ा है या कितना गुना है, तो आकार कितना है पंद्रह बटे सात। देखिए पंद्रह बटे सात यहाँ पर आया था ना, तो पंद्रह बटे सात आया था। इसके बाद हम लोग पॉइंट में निकाले तो पॉइंट में दो पॉइंट चौदह, तो दो पॉइंट चौदह भी आ गया। तो इसको लिखिए या इसको लिखिए कोई फर्क नहीं है, तो दोनों को भी लिख सकते हैं ए आ करके, जैसे इसमें ए आ लिखा हुआ है उसी तरीके से लिख दीजिए। इसके बाद तीन तो हो गया ना। अब आकार में ही, आकार में ही अगर एक पॉइंट और जोड़ना चाहें तो आप लिख दीजिएगा कि प्रतिबिंब वस्तु का, प्रतिबिंब वस्तु का तीन बटे सात गुनी है, प्रतिबिंब वस्तु का तीन बटे सात गुनी है, इतना ही लिखना है। ये तीनों आपको लिखना होगा आंसर में। बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अगर कहीं पर डाउट हो, कंफ्यूजन हो तो कमेंट में लिख के बताइएगा, मैं फिर से समझाने का कोशिश करूंगा।